हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? गुड मॉर्निंग। आज हम क्लास नाइन NCERT का इंग्लिश का एक चैप्टर, जो क्लास नाइन्थ का फर्स्ट चैप्टर है, उसको हम पढ़ेंगे, The Fun They Had. और ये बहुत ही प्यारा चैप्टर है और I hope that you will enjoy very much. बच्चों, ये स्टोरी हमको भविष्य की ओर ले जाती है। ये कहानी लिखी गई है भविष्य के अंदर और जहाँ पर बहुत सारी चीज़ें बदल चुकी हैं। यहाँ तक कि हमारे स्कूल का सिस्टम भी बदल चुका है, किताबों का पढ़ने का सिस्टम भी बदल चुका है और ये सारी की सारी कहानी इसी भविष्य की किताबों और पुराने ज़माने के स्कूल और किताबों को लेकर बनी हुई है कि किस तरह से बच्चे पहले पढ़ते थे और किस तरह से बच्चे भविष्य में पढ़ेंगे। आपने अभी भी आपने देखा होगा लॉकडाउन का समय चल रहा है, आप सब जो है स्कूल में नहीं जा पा रहे हैं और आपके टीचर्स जो है आपको घर से ही पढ़ा रहे हैं। आपने देखा होगा कि आजकल किस तरह से पढ़ा जा रहा है, कंप्यूटरों के द्वारा पढ़ा जा रहा है, वर्चुअल क्लासरूम्स के द्वारा पढ़ा जा रहा है और हो सकता है कि भविष्य के अंदर रोबोटिक टीचर्स भी आपके सामने आ जाएंगे। इस तरह के रोबोट जो है टीच, टीच करने लगेंगे आपके स्कूलों में और नए-नए जो है कंप्यूटर के ऊपर आपकी पढ़ाई होने लग जाएगी। तो हम इस लेसन को शुरू करते हैं। Let's go. Margie even wrote about it that night in her diary. On the page headed May 17, 2157. ये करेक्टर है इस पूरे लेसन के अंदर मार्गी, और मार्गी अपनी डायरी के अंदर लिखती है और ये डेट उसने लिखी है 17 मई दो हज़ार एक सौ सत्तावन, यानी कि इक्कीस सौ सत्तावन की बात इस पूरी कहानी में कही गई है। She wrote, today Tommy found a real book, कि आज टॉमी को एक असली किताब मिली। It was a very old book. Margie's grandfather once said that when he was a little boy, his grandfather told him that there was a time when all stories were printed on paper. उसको ये किताब कहाँ से मिली? उसको ये किताब मिली मार्गी के दादाजी से, और दादाजी ने उसको बताया कि जब वो छोटा बच्चा था तो उसके दादाजी ने उसको ये बताया था कि एक ऐसा भी समय था जब वहाँ पर सारी की सारी किताबें और जितनी भी कहानियाँ थी वो कागज़ के ऊपर छपती थी। They turned the pages which were yellow and crinkly. उन्होंने इन पेजों को पलटा और वो उन पेजों का रंग जो है अब पीला पड़ गया था और क्रिंकली, ऐसा जो कभी आपने कोई पुराना कागज़ देखा होगा जिसके ऊपर बहुत सारी फोल्ड्स हो जाती हैं, लाइंस हो जाती हैं, तो उसको क्रिंकली कहते हैं। And it was awfully funny to read words that stood still instead of moving the way they were supposed to on a screen, you know. और सचमुच यहाँ पर जो है इस किताब को पढ़ना बड़ा ही अजीब सा मज़ेदार सा लग रहा था आ, कि बिल्कुल स्थिर शब्द खड़े थे, जबकि कंप्यूटर के ऊपर शब्द चलते रहते हैं। आपने देखा भी होगा जब आप किसी भी टीवी स्क्रीन पर या कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर जब अक्षर देखते हैं तो वो मूव करते हैं, चलते हैं। And then when they turn back to the page before it had the same words on it that it had when they read it first time. और जब वो पेज को पढ़ते हैं तो वैसे ही शब्द मिलते हैं जो कि उन्होंने पहले पढ़े हुए हों। गी सेड टॉमी। तो टॉमी ने कहा, अरे देखो, what a waste, क्या बकवास है। When you are through this book you just throw it away. जब आप जो है इस बुक को पढ़ लेंगे तो आप बस इसको फेंक देंगे। I guess, मैं सोचता, ऐसा सोचता हूँ। Our television screen must have had a millions book on it and it's a good for plenty more. हमारे टीवी स्क्रीन्स जो हैं उनके अंदर तो लाखों की संख्या के अंदर किताबें पड़ी हैं और, और भी ज़्यादा यहाँ पर हो सकती हैं। I wouldn't throw it away, और लेकिन मैं फिर भी जो है इसको नहीं फेंकता हूँ। Same with mine said Margie. Margie ने कहा बिल्कुल सही कह रहे हो, मेरे साथ भी ऐसा ही है। She was eleven and hadn't seen as many text books as Tommy had. He was thirteen. अब उसने भी इतनी किताबें नहीं देखी थी जितनी टॉमी ने देख ली थी, क्योंकि वो ग्यारह साल की थी और टॉमी तेरह साल का था। She said where did you find it? Margie ने पूछा कि तुम्हें ये किताब कहाँ से मिली? In my house, he pointed without looking because he was busy reading in the attic. उसने, टॉमी ने उसको तरफ बिना ध्यान से देखे और कह दिया कि मेरे घर में मिली, ऊपर, इन the attic. Attic क्या होती है? एटिक होती है, कई बार आपने देखा होगा घर में दो छत्ती बनी होती है जिसको स्टोर के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, तो मुझे वहाँ पर मिली। What is it about? ये किसके बारे में है? स्कूल, स्कूल के बारे में है। Margie was scornful. School? What's there to write about school? I hate school. अब मार्गी जो है अब बहुत ही परेशान हो गई और बड़ी, अ, झल्ला कर बोली, स्कूल? स्कूल के बारे में भी क्या लिखना, मेरे को तो स्कूल से वैसे ही नफरत है। Margie always hated school. Margie हमेशा स्कूलों से नफरत करती थी। But now she hated it more than ever. लेकिन अब तो वो और भी ज़्यादा इससे घृणा करने लगी थी। The mechanical teacher had been giving her test after test in geography and she had been doing worse and worse until her mother had shaken her head sorrowfully and sent for the country inspector. अब वो क्यों घृणा करती थी स्कूल से? क्योंकि जो मैकेनिकल टीचर, जो मशीन, मशीनी जो अध्यापक था, अब उसको वो बार बार में जो है ज्योग्राफी में बार बार टेस्ट देता और टेस्ट देता और वो हमेशा जो है गलत करती रहती ज्योग्राफी के अंदर टेस्ट को, और जब तक कि उसकी माता ने जो है बिल्कुल जो है दुख से अपना सिर हिलाया और उसको कंट्री इंस्पेक्टर के पास भेज दिया।
He was a round little man with a red face and whole box of tools with dials and wires. अब देखिए कंट्री इंस्पेक्टर कौन था? काउंटी इंस्पेक्टर। काउंटी इंस्पेक्टर एक छोटा सा ठिगना सा आदमी था जिसका लाल चेहरा था और उसके पास एक बड़ा सा बक्सा था जिसमें बहुत सारे डायल और तार पुर्जे उसमें पड़े हुए थे। He smiled at Margie and gave her an apple. उसने मार्गी की तरफ देखा और उसको एक सेब दिया। Then took the teacher apart और उस मशीनी टीचर को थोड़ा दूर ले गया। Margie had hoped he would not know how to put it together again. अब मार्गी को जो है थोड़ा सा ये लगने लगा था कि ये इस मशीन ये क्योंकि ये ख़राब हो चुकी है तो ये इसको ठीक नहीं कर पाएगा। But he knew how all right and after an hour and so there it was again. लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं क्योंकि उसने उसको ये चीज़ें सारे करनी आती थी और एक घंटे के बाद में ये वापस फिर ले आया। Large and black and ugly, with a big screen on which all the lessons were shown and the questions were asked. और कैसा था ये मैकेनिकल टीचर, ये मशीनी टीचर? क्योंकि ये रोबोट था, बिल्कुल बड़ा सा, काला सा, भद्दा सा, और एक उसके चेहरे के ऊपर एक बड़ा सा स्क्रीन था जिसके ऊपर सारे के सारे लेसन उस पर दिखाए जाते थे, सारे प्रश्न वहाँ पर पूछे जाते थे। That was not so bad, इतना बुरा नहीं था। The part Margie hated was the slot where she had to put homework and test papers. चलो उसकी शक्ल जैसी भी थी, मार्गी को इतना बुरा नहीं लगता था, लेकिन सबसे बुरी बात ये थी कि वो जगह थी जहाँ पर उसको सारा का सारा होमवर्क और टेस्ट जो एग्ज़ाम लेता था उसके, तो वो सारे के सारे पेपर उसको डालने पड़ते थे। She always had to write them out in a punch code they made her learn when she was six years old. और उसको सिखाया गया था, जब वो छः साल की थी तभी उसको सिखा दिया था कि मशीन के ऊपर कैसे लिखना है, कैसे पंचिंग कोड करना है और उसको डालना है। And the mechanical teacher calculated the marks in no time. और जो ये मशीनी टीचर था, मशीनी अध्यापक था, ये एकदम से जो है उसके सारे नंबर बता देता कि कितने उसके सही हैं, कितने उसके गलत हैं। The inspector had smiled after he was finished and patted Margie's head. अब इंस्पेक्टर थोड़ा सा मुस्कुराया काम ख़त्म करने के बाद में और मैगी के सिर पर हाथ रख के थपथपाया। He said to her mother, उसने उसकी माँ को कहा, it is not the little girl's fault Mrs Jones. कि श्रीमती जोन्स, ये छोटी लड़की की गलती नहीं है। I think geography sector was geared little too quick. मुझे ऐसा लगता है कि जो इस टीचर के इस मशीन में जो भूगोल का जो सेक्टर था, भूगोल की जो पढ़ाई वाला जो हिस्सा था, वो थोड़ा सा हमने तेज कर रखा था। Those things happen sometimes, ये कभी कभी हो जाता है। I have slowed it up to the average ten year level, और मैंने इसको थोड़ा सा धीमा कर दिया है कि एक दस साल का बच्चा कितना सीख सकता है इसके बराबर। Actually the overall pattern of her progress is quite unsatisfactory. वास्तव में जो उसकी पूरी की पूरी जो इस बच्ची की जो प्रोग्रेस है ये थोड़ी सी जो है ठीक है, संतोषजनक है। And he patted Margie's head again और उसने दोबारा से फिर मार्गी के सिर को थपथपाया। मार्गी वाज डिसअपॉइंटेड अब मार्गी बहुत ही हतोत्साहित हो गई थी। She had been hoping that they would take the teacher away altogether वो तो ऐसा सोच रही थी कि वो इस मशीन को दूर ही ले जाएँगे। They had once taken Tommy's teacher away for near a month because the history sector had blanked out completely क्योंकि ऐसा हुआ था, एक बार टॉमी का जो ये मशीनी अध्यापक था, ये बिगड़ गया था और उन्होंने जो है एक महीना लगाया इसको ठीक करने में, क्योंकि उसका जो इतिहास का जो सेक्टर था, वो बिल्कुल खाली हो गया था। So she said to Tommy इसलिए उसने टॉमी से कहा why would anyone write about school तो बताओ टॉमी, कोई स्कूल के बारे में भी क्यों लिखेगा? Tommy looked at her with very superior eyes अब टॉमी ने उसको बहुत ही सुपीरियर, क्योंकि वो अपने आप को बड़ा मानता था, वैसे भी वो बड़ा था उससे उम्र में भी और अपने आप को ज़्यादा विद्वान मानता था, तो इस तरह से उसकी तरफ देखा। Because it is not our kind of school stupid, this is the old kind of school that they had hundreds and hundreds of year ago. उसने कहा, अरे बुद्धू, ये हमारी तरह का स्कूल नहीं है, ये बहुत पुराने ज़माने का स्कूल है जो कि बहुत कई सौ, न जाने कितने सौ साल पहले हुआ करता था। He added loftily, pronouncing the word carefully, centuries ago. Loftily माने क्या होता है? बहुत ही घमंड के रूप में कहना, एक सुपीरियर वे में कहना। तो उसने जो है बिल्कुल एक एक शब्द को बहुत ध्यान से और बोला कि सेंचुरीज अगो, कई शताब्दियों पहले। मार्गी वाज हर्ट। अब मार्गी को बड़ा दुख पहुंचा। Well, I don't know what kind of school they had all that time ago. अच्छा, मेरे को नहीं समझ में आया कि वो उस ज़माने में भी कैसा स्कूल रखते थे। She read the book over his shoulder shoulder for a while, then said, anyway they had a teacher. उसने जो है उसके कंधे के ऊपर से ही जो है किताब को वो पढ़ने का प्रयास किया और बोली, अच्छा फिर भी टीचर तो था उनके पास। हम्म sure they had a teacher, but it was not a regular teacher, it was a man. अब टॉमी ने कहा कि बिल्कुल सही कह रही हो, टीचर था उनके पास, अध्यापक था, लेकिन वो इस तरह का टीचर नहीं था हमारे जैसा। It was a man, इंसान था वो। A man? How could a man be a teacher? इंसान? इंसान कैसे अध्यापक हो सकता है? Well, he just told the boys and girls things and gave them homework and asked them questions. अच्छा, वो सारे लड़के और लड़कियों को बातें बताएगा, उनको होमवर्क देगा और उनसे क्वेश्चन पूछेगा। A man is not smart enough. इंसान तो इतना ज़्यादा स्मार्ट नहीं हो सकता। Sure he is, my father knows as much as my teacher.
बिल्कुल हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता? मेरे पापा भी जो है जितना मेरा टीचर जानता है उससे उतना ही जानते हैं। He knows almost as much I betcha. वो बिल्कुल उससे भी ज़्यादा जानते हैं। आई बेचा, ये देखिए शब्द जो वर्ड आया है B E T C H A, betcha. Betcha जो है ये बिल्कुल इनफॉर्मल वे से बोला जाता है, यानी कि मैं शर्त लगा सकता हूँ, यानी कि शर्त लगा लो कि वो इससे भी ज़्यादा जानता है। Margie was not prepared to dispute that. अब मार्गी जो है इस बारे में कोई ज़्यादा झगड़ा करने के मूड में नहीं थी। She said I would not want a strange man in my house to teach me, कि मुझको नहीं चाहिए कोई और बाहर से कोई आदमी आए और मेरे घर में मेरे को पढ़ाए। टॉमी स्क्रीम्ड विद लाफ्टर। अब टॉमी चीखा हंसी के मारे। You don't know much Margie. अरे मार्गी तुम्हें तो कुछ पता ही नहीं है। The teachers didn't live in the house. ये अध्यापक जो है घरों में नहीं रहते थे। They had a special building and all the kids went there. इनकी एक स्पेशल बिल्डिंग हुआ करती थी और सारे के सारे बच्चे वहां जाते थे। And all the kids learn the same thing. और सारे बच्चे एक ही चीज़ पढ़ते थे। Sure if they were the same age. बिल्कुल अगर वो एक जैसी उम्र के होते तो वो सभी एक जैसी चीज़ पढ़ते। But my mother says a teacher has to be adjusted to fit the mind of each boy and girl it teaches. लेकिन मेरी मम्मी तो ये कहती है कि एक अध्यापक को जो है ऐसा जो है हर बच्चे लड़के और लड़की के दिमाग की तरह जो है एडजस्ट करना पड़ता है अपने आप को। And that each kid has to be taught differently. और हर बच्चे को एक अलग रूप से पढ़ाना चाहिए। Just the same they didn't do it the way then. If you don't like it you don't have to read the book. देखो ऐसा वो नहीं करते थे, अगर तुमको पसंद नहीं है तो किताब को पढ़ने की जरूरत नहीं है। I didn't say I didn't like it, Margie said quickly. अब मार्गी बहुत तेजी से बोली, मैंने तो ऐसा नहीं कहा कि मेरे को अच्छी नहीं लगती। She wanted to read about those funny schools, क्योंकि वो चाहती थी कि ऐसे जो मज़ेदार स्कूलों के बारे में पढ़ना। They were not even half finished when Margie's mother called, Margie school. अब जो है उन्होंने अपना आधा भी बात नहीं पूरी की थी तभी मार्गी की मम्मी की आवाज़ आई, बेटा मार्गी स्कूल में नहीं जाना। मार्गी लुक्ड अप। अब मार्गी खड़े ऊपर की ओर देखा, not yet मामा, कि नहीं मम्मी अभी नहीं। Now said Mrs Jones and it is probably time for Tommy too. अभी जाना है उसकी मम्मी ने कहा, और अभी जो है टॉमी का भी शायद टाइम हो गया होगा। मार्गी सेड टू टॉमी, अब मार्गी ने टॉमी से कहा, can I read the book some more with you after school? क्या मैं इस किताब को बाद में स्कूल ख़त्म होने के बाद में पढ़ सकती हूँ तुम्हारे साथ?
Maybe he said nonchalantly अब उसने बस लापरवाही से कहा हाँ हो सकता है। He walked away whistling the dusty old book tucked beneath his arms और वो चल पड़ा सीटी बजाता हुआ और जो वो पुरानी, जो धूल भरी किताब थी, वो उसने अपने कंधे के नीचे जो है दबा रखी थी। Margie went into the school room अब मार्गी अपने स्कूल के रूम में चली गई। It was right next to her bedroom वो तो बिल्कुल उसके सोने के कमरे के नज़दीक था। And the mechanical teacher was on and waiting for her और जो मशीनी जो अध्यापक था, वो वहाँ पर खड़ा था और उसका इंतज़ार कर रहा था। It was always on at the same time every day except Saturday and Sunday ये मशीनी अध्यापक हमेशा वहाँ पर रहता था, सिर्फ़ सैटरडे यानी कि शनिवार और रविवार को छोड़कर। आप देख सकते हैं, देखिए इस चित्र में किस तरह से मैं मार्गी कैसे पढ़ती है, बिल्कुल कंप्यूटर और इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों के माध्यम से और रोबोट आपको भी दिखाई दे रहे हैं इसके अंदर। Because her mother said little girls learn better if they learn at regular hours Margie की मम्मी कहती थी कि बेटा जो है छोटे बच्चों को एक रेगुलर समय पर नियमित घंटों में पढ़ना चाहिए ताकि कि वो अच्छा सीखें। The screen was lit up and it said अब स्क्रीन जो है जल गया, यानी कि स्क्रीन को ऑन कर दिया गया और अब मशीनी टीचर ने कहा Today's arithmetic lesson is on the addition of proper fractions. अब जैसे रोबोट बोलता है ना तो वैसे ही जो है रोबोट ने कहा कि आज जो है हम अर्थमेटिक का मैथ का लेसन पढ़ाएँगे और फ्रैक्शंस को जोड़ेंगे। Please insert yesterday homework in the proper slot. कृपया कल का जो होमवर्क था वो सही जगह पर डालें। Margie did so with a sigh Margie ने एक आह भरी और कर दिया। She was thinking about the old schools where they had when her grandfather's grandfather was a little boy. अब वो ये सोच रही थी कि वो कितने जो पुराने स्कूल होते थे जब उसके दादाजी के भी दादाजी एक छोटे बच्चे हुआ करते थे। All the kids from the whole neighbourhood came laughing and shouting in the schoolyard, sitting together in the school room. सारे बच्चे जब पूरे पड़ोस से वहाँ पर आते होंगे, हँसते, चीखते, चिल्लाते स्कूल में और बिल्कुल एक ही साथ ही जो है क्लासरूम में बैठते होंगे। Going home together at the end of the और जब स्कूल की छुट्टी होती तो साथ ही घर जाते होंगे। They learn the same things so they could help one another with homework and talk about it. वो साथ ही साथ एक ही चीज़ें सीखते ताकि कि जब एक दूसरे को ना आ पाए तो वो एक दूसरे की मदद कर दें होमवर्क में भी और इसके बारे में बात करें। And the teachers were people और जो अध्यापक होते होंगे वो इंसान थे। The mechanical teacher was flashing on the screen. अभी जब मार्गी ये बात सोच रही थी, इतने तो जो मशीनी जो अध्यापक था वो स्क्रीन जो है उसका चमक रहा था।
और क्या बता रहा था? When we add fractions half and one fourth, कि वो अपनी पढ़ाई कर रखा था, उसने कर चला रखी थी कि जब हम जो है फ्रैक्शंस आधा और एक चौथाई को जोड़ेंगे तो क्या होगा। Margie was thinking about how the kids must have loved it in the old days. लेकिन मार्गी अब बिल्कुल ध्यान नहीं दे रही थी। मार्गी तो जो है उन्हीं दिनों के बारे में सोच रही थी, पुराने दिनों में, कि कैसे बच्चे जो है इनको जो है प्यार करते होंगे, कैसे वो सीखते होंगे। And she was thinking about the fun they had. और वो अब भी यही सोच रही थी कि उनको कितना मज़ा आता होगा उन स्कूलों में, उस पढ़ाई में। तो ये चैप्टर था आपका The Fun They Had, और इसके राइटर इज़ाक एजिमोव इनके राइटर हैं। और ये बहुत ही प्यारा चैप्टर था कि जैसे बच्चों अभी हम लॉकडाउन के टाइम पे जिस तरह से ये ऑनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं, तो ऐसा ज़रूर होगा कि भविष्य में इसी प्रकार के ए, स्कूल होंगे, अध्यापक होंगे और मशीनों से बच्चे पढ़ना शुरू करेंगे। तो लेकिन हम अभी भी भाग्यशाली हैं कि हमको स्कूल्स मिलते हैं जहाँ पर हम जाते हैं, पढ़ते हैं, लिखते हैं, हमारे टीचर्स हमको बहुत प्यार से पढ़ाते हैं और कितना अच्छा लगता है जब हम अपने साथियों के साथ खूब पढ़ते हैं। तो students, this was the lesson The Fun They Had, and in tomorrow's lesson we will try to complete the exercise of this lesson. तो एक नए वीडियो के साथ हम कल फिर आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका प्यार बना रहना चाहिए। आप चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, tata, bye bye.